Welcome to SJ Inceptions और Aquarium चैनल तो यह हमारा 8 feet by 2 feet का जाइन्ट सिल्वर एरवाना फिस्टैंग तो आज मैं आपको हमारे एरवाना फिस्टैंग का कैनिस्टर फिल्टर क्लीन करके दिखाने बाला हूँ याद रहे आपको हर एक महने में एक बार आपका कैनिस्टर फिल्टर क्लीन करना ही होगा अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो यह कैनिस्टर फिल्टर क्लॉग हो सकता है और प्रॉपरली फंक्शन नहीं करेगा और यह जो लेफ साइड पर आप बड़ा सा इनलेट देख रहे हो यह भी ब्लॉक हो जाएगा और प्रॉपरली डर्ट को सक नहीं करेगा तो यही मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से मैं मंतली कैनिस्टर फिल्टर मेंटेनेंस करता हूँ और किस तरह से ओवराल यह प्रोसीजर होती है तो मैं आशा करता हूँ कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगेगा और कुछ अलग लगेगा तो स्टे टून तिल दे अंड अफ दे वीडियो तो हमारे बड़े सिल्वर एरवाना फिस्टाइंग के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ संसन का 304B कैनिस्टर फिल्टर और इस फिल्टर में आपको यूविलाइट भी मिलती है तो मेरे ख्याल से संसन यह सस्ते में मस्ट फिल्टर है काफी अच्छा रिजल्ट मिला है मुझे इसका अब तक तो सबसे पहला स्टेप है इस लीवर को उपर के तरफ प्रेस करना ताकि हम इन दोनों होसुस को प्रॉपरली निकाल सके तो सेकंड स्टेप है इन दोनों होसुस को पावरेट से बाहर निकालना और ये एकदम हासानी से निकल जाते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं तो अब हम इन होसुस को और पाइपस को क्लीन करेंगे तो हमारे इनलेट आउटलेट होसुस और पाइपस ये पूरी तरह से क्लीन हो चुके हैं अब हमें हमारे canister filter को अंदर लेकर जाना है तो जैसे कि आप देख सकते हो कि power head और bucket से attach ये चार clips है जिसे हमें निकालना है ताकि हम power head को bucket से detach कर सके या उससे बाहर निकाल सके तो अब हम निकालेंगे ये power head और आप देख सकते हो बड़ा सा UV light दिया हुआ है Sunsun 304B में तो आप प्रॉपली देख सकते हो ये पूरा power head तो उपर का part ये जो आप देख रहे हो बड़ा सा इसे बोलते है pump और ये side में ये UV light का switch button और नीचे ये जो आप देख रहे हो इसे बोलते है UV light तो UV light को use किया जाता है ताकि आप अलगे को निकाल सको आपके tank से बट मैं इसे use नहीं करता हूँ because हमारे tank में अलगे नहीं होती है ये center में आप जो देख रहे हो इसे बोलते impeller आपको इसे देखने के लिए left तरफ से just twist करना है and आप इसे देख सकते हो so इसे बोलते impeller ये almost हर एक filter में होता है चाहे वो internal filter हो top filter हो तो canister में बड़ा सा impeller होता है and आपको इसे आराम से कैफुली clean करना है रखना है बड़ आपको हमेशा याद रखना है कि ये सबसे important part है canister filter का ये power head में होता है जिसके मदद से ये पूरा canister filter function होता है और properly run होता है तो अब हम हमारे canister filter के bucket के अंदर के baskets या trays को निकालेंगे so 304 series में आपको 4 trays मिलते हैं या 4 baskets मिलते हैं तो ये रहा सबसे पहला वाला basket या tray अब हम निकालेंगे दूसरा tray and मैं चाहूंगा कि आप sponge के तरफ देखो कि कितनी dirt absorbance हुई है कितना ज्यादा dirt को sponge ने absorb किया है ये indication है कि आपका canister filter बहुत अच्छे से function कर रहा है and आपका tank अच्छे से clean हो रहा है तो अब हम निकालेंगे तीसरा tray तो तीसरे tray में भी आप देख सकते हो कि मैंने ceramic rings ही डाली है तो मैंने try किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा ceramic rings डालू ताकि ज़्यादा से ज़्यादा good bacteria colonization हो so अब हम निकालेंगे last tray, चौता tray so इस tray में सिर्फ मैंने sponge add किया है and यहाँ पर भी आप देख सकते हो काफी ज़्यादा dirt जो है वो jam गई है so जैसे कि मैंने आपको कहा था कि 304 series में आपको यह देखिए चार trays मिलते, चार baskets मिलते और इनका size भी ज़्यादा होता है as compared to 303 series में जहाँ पर आपको सिर्फ 3 trays मिलते और इन baskets का size भी छोटा होता है तो यह रहें 3 ceramic rings के packet and आप देख सकते हो ज़्यादा time use करने के बाद इनकी जो size बड़ी हो चुकी है because pores जो है वो clog हो चुके है and हमेशा याद रखिए जैसे ही आप आपके canister filter से इने निकालते वैसी इने tank के पानी में add कर दीजिए इने थोड़ा भी ज़्यादा देर बाहर सूकने मत रखिए ताकि अगर ऐसा करेंगे तो सारे जो good bacteria से वो मर जाएंगे तो जैसे आप इने बाहर निकालते वैसे आप इने tank के ही पानी के अंदर रखिए तो आप देख सकते हैं इनका जो size है बढ़ चुका है इसलिए मुझे आप इने replace करना होगा तो bucket को आप normal water से clean कर सकते हो पर याद रहे आपके sponge को हमेशा tank के water से ही clean कीजिए तो ये रहे हमारे सारे sponge जो एकदम clean हो चुके हैं तो sponge तो सारे clean हो चुके है बढ़ आप देख सकते हो कि क्योंकि मैंने इनको बहुत time use किया है तो इनका जो thickness है वो बहुत कमजोर हो चुके है because बहुत ज़्यादा dirt absorb करके ऐसा होता ही है इसलिए मैं अब इने replace करने वाला हूँ और मैं ये नया sponge add करने वाला हूँ तो आपको ये किसी भी local fish shop में मिल जाएगा मैंने इसे nas aquarium kurla से लिया है तो मेरे ख्याल से ये more than enough है इन चारो trace के लिए and ये काफी अच्छा quality का है और साथ में यहापे मैं नए filter media भी add कर रहा हूँ because आपने देखा कि हमारी पूरानी ceramic rings जो है उनके pores जो हो clog हो चुके है size बढ़ चुकी है इसलिए मैं अब नए ceramic rings add कर रहा हूँ और ये है black carbon तो इसे use किया जाता है heavy metals को निकालनी के लिए या smell को भगानी के लिए तो black carbon भी मैं add करने वाला हूँ and हमेशा याद रखे black carbon को आपको सबसे उपर वाले tray में add करना होता है यानि कि first tray में आपको bottom में ceramic rings add करने होते हैं अगर आप उल्टा करते हो तो जो good bacteria है वो सारे मर जाएंगे so हमारे सारे filter media एकदम ready है पर add करने से पहले आपको दिखाना चाहूँगा हमारे नए sponge इनकी quality देखे काफी अच्छी है काफी थिक है तो dirt को काफी अच्छी तरह से absorb करेंगे so ये बहुत लंबे है long है इसलिए हम properly इने fit नहीं कर पाएंगे हमारे basket में इसलिए हम इने cut कर देंगे बड़ उससे पहले दिखाना चाहूँगा left में अब देखे पुराना sponge right में नया sponge पुराने sponge की कितनी हालत खराब हो चुकी इसलिए हमें इसे replace करना पड़ रहा है तो scissors के मदद से हमने इन लंबे size के sponge को cut कर दिया है and मेरे ख्याल से एक तरफ का sponge ही आराम से बैट जाएगा पूरे baskets में तो मैंने नए filter media सारे add कर दी है baskets के अंदर and again आपको बताना चाहूंगा bottom के tray में या last के tray में आपको हमेशा sponge या bio media add करना है नीचे के एक tray में मैं bio balls भी use कर रहा हूँ because इनके help से भी काफी अच्छा powerful biological filtration होता है because bio balls में भी काफी ज़्यादा surface area होता है तो of course beneficial bacteria, good bacteria आएंगे ही तो सारे filter media trays को मैंने add कर दिए अब लगाते हम हमारे power head को power head को लगाने के बाद हमेशा याद रखिए कि आपके bucket और power head के बीच में gap बिलकुल नहीं दिखना चाहिए अगर gap दिखेगा तो आप इन clips को properly attach नहीं कर सकते और आपका bucket और आपका power head ये properly fit नहीं बैट पाएगा जब आप properly से इन्हें बिठाओगे तब ये clips जो एकदम आसानी से बैट जाएंगे जैसे कि आप देख सकते हो कभी कबार जो power head का rubber है वो नीचे slip हो जाता है तो इसलिए चेक कीजिए लगाने से पहले कि वो rubber भी proper है या नहीं जब everything सही है तब ये clips जो आसानी से एकदम बैट जाते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं और ये जो दो clips आप देख रहे हो ये आपके bucket से ही attach होते हैं और दो clips जो है वो आपके power head से attach होते हैं तो ये देखिए सारे clips जो है वो एकदम आसानी से बैट चुके हैं और हमारा canister filter ये एकदम ready है full on maintenance खोने के बाद अब हम हमारे canister filter में लगाएंगे hoses जो inlet outlet hose हमने clean किये ते वो लगाएंगे ये एकदम easily bed जाते है बिना किसी difficulty के बस आपको press करना है अंदर के तरफ so that's it but अब देख सकते हो कि पानी अभी भी नहीं आ रहा है तो हमने switch को तो on कर दिया है canister के but पानी नहीं आ रहा है so आपको क्या करना है इस जो liver है उसको फिर से press करना है and next step है आपका ये जो pump है उसे press करना है तो इस तरह से press नहीं कीजे because मैं एक हाथ से shoot कर रहा हूँ और एक हाथ से मैं press कर रहा हूँ but properly नीचे के तरफ press कीजे अब आप देख सकते पानी किलकुल अच्छे से flow से आ रहा है so that was today's video about canister filter maintenance I hope you enjoyed watching thank you so much for watching happy fish keeping and have a wonderful day ahead